कि एलो फैंट्स आज हम बात करने वाले हैं नुमरीकल सॉलिष्ट ऑफ डिफ्रेंट्टी ऑडिनरी डिफ्रेंशियल इक्वेशन तो उसको हम स्वाल करने के लिए फाइव मेथड्स हैं फॉर्स्ट है टेलर सीरीज मेथड्ड सेकेंड है विलर्स मेथड्ड थर्ड नमबर की ह तो यहां पर आपको चार मेतड़ बहुत इंपोर्टन्स है तो कि टेलर सीरीज मेतड़ रंगे कुटाज मेतड़ और इंपोर्टन्स मेतड़ है वह आपकी इंपोर्टन्स है एक्जम्प में कहीं बार यही तिन चार में से कोई एक्जम्पल पूछते हैं आपको तो अभी हम बात करते हैं कि किस तरह से वर्क करती है सारी मेतड़ हमको क्या गीवन होगा तो मैं आपको बताऊंगा अब स्टाइनर्द फोर्म की न्युमरिकल सॉलेशन ओफ और डिफरेंशल इक्वेशन में किस तरह से हमें घिवर होगा तो उसका अब स्टाइनर्द फॉर्म देते है तो आपको गिवन होगा dy by dx is equal to function f of x, y इस तरह से आपको कोई dy by dx differentiation दिया गया है और आपको बोला गया है कोई y of x0 is equal to y0 की value गिवन होगी इतना आपको गिवन होगा और आपको बताया जाएगा कि आप कोई x point के पास function y की value निकालो यह जो y function है वो x के form में होगा तो आप x की वहाँ पे value रखो और y of x की value क्या होती है वो निकालना होता है तो अभी हम पहले बात करने वाले इस वीडियो में Taylor series method और यह सारी method के आपको वीडियो description में जाके playlist में ने बना जा है numerical solution of ODE ordinary differential equation short में बोलते है ODE वहाँ पे जाके आप देख सकते हो इस वीडियो में Taylor series की बारे में बात करेंगी तो Taylor series दिए रहाँ तो उसमें क्या होगा कि हमें dy by dx is equal to function f of x,y given होगा और एक value दी गई होगी x0 के पास function y थी वो होगी y0 और हमें पुछा गया होगा कि y of x आप find करिए तो यहाँ पे series क्या होगी Taylor series तो देखो y of x is equal to अपका answer आएगा कि y0 plus x minus x0 x0 आपको question में given होगा और x की value जीस पंचे पास find कर लिए है वो आप यहाँ पे रखेंगे into y dash 0 plus x minus x0 square divided by 2 factorial y double dash 0 plus x minus x0 cube by 3 factorial y triple dash 0 plus x minus x0 raise to 4 divided by 4 factorial y raise to 4 time derivative plus so इसा चलता ही जाएगा आपको कितने तक लेना है आप कैसे research करेंगे तो देखें कि आपको जो यह 5 term है 1 2 3 4 a 5 5 term में से कोई भी term 0 नहीं होनी चाहिए एक term भी 0 हो गई तो आप एक ज्यादा term लो मतलब मैं ऐसा कहना चाहता हूँ 5 non 0 term पहले 5 non 0 term लो ओके तो आपको जो answer मिलेगा ना तो perfect exact answer नहीं आएगा numerical answer मिलेगा तो यहां पर y 0 क्या है वह मैं बताऊंगा तो कि देखें वह आपको यहां से मिलेगा और y-0 क्या है तो कि वह है dy by dx इस 0, x is equal to x 0 point के पास y double dash 0 क्या है तो कि d square y by dx square कुंसे point के पास x is equal to x 0 point के पास बहुंद एक्जामपल देखते है टेलर सीरीज का तो आपको आसानी से यह सारी method समझ में आएगी तो example देखते है तो एक्जामपल देखें एक्जामपल में क्या पुछा है कि user-tailor series method to solve the equation आपको equation given है मैंने बोला था equation given होगा dy by dx जो f of x, y form में होगा देखो 3x plus y square 2 approximate y when x is equal to 0.1 मतलब कि आपको y की value निखालनी है कौन से point के पास 0.1 के point के पास आपको y of 0.1 निकलना है मैंने बोला था कि आपको given होगा y of x 0 is equal to y 0 तो देखो given that y is equal to 1 when x is equal to 0 इसका मतलब क्या हुआ कि y of 0 सब आपकी value होगी तो यह हमारा क्या हुआ एक जिरो पूर यह क्या हुआ हुआ यह जिरो ओके टेलर सीरीस क्या है वो लिखते हम पहले उसका फोर्म स्वा इलूशन तेलर सीरीस y of x is equal to x 0 sorry y 0 plus x minus x 0 y dash 0 plus x minus x 0 ka square divided by 2 factorial y double dash 0 plus अब मैं इसको यहां पर लिख देता हूँ कि y of 0 is equal to 1 यह मैंने लिखा है यहां पर ओके यह हमारा क्या है x 0 और यह क्या है y 0 तो मैं इसको अब रफ कर देता हूँ तो आगे जाहूँगे यहां पर x minus x 0 cube divided by 3 factorial y triple dash 0 plus x minus x 0 raise to 4 divided by 4 factorial y for a time derivative इसके बाद आगे आएगा लेकिन हम कितने लेंगे फाइटम ही लेंगे 1 2 3 4 5 तो अभी हमें क्या निकलना पड़ेगा y 0 तो हमारे पास given 1 है y 0 की value है 1 अब हमें निकलना है y 0 dash y 0 dash निकलना है तो यह हमारा function है हो क्या है f of x, y हो क्या है 3 x plus y square है तो अभी हम निकलेंगे y x क्या होगा तो कि देखो इसको हम क्या बोलते है d y by dx उसको हम बोलते है y dash तो उसकी value आपको given 3 x plus y square तो आप यहां पर क्या चाहिए y 0 dash मतलब क्या होता है उसका आप इसके उपर से क्या कह सकते हो कि y dash x 0 रख देंगे आप तो आपको value क्या मिलेगी है y 0 dash मिलेगी तो आप यहां पर x 0 कर दो और यहां पर y 0 कर दो तो क्या होगा 3 x 0 plus y 0 square आपकी पास x 0 की value है 0 y 0 की value है 1 तो 0 यहां पर क्या एगा 1 सेम इसका second time derivative चाहिए हमें y double dash तो यहां पर क्या होगा इसका derivative करो 3 x का 3 होगा 2 y का होगा 2 y into y dash तो यहां पर आप y dash 0 निकालो मतलब कि यहां पर y 0 y 0 dash होगा तो यहां पर 3 as it is plus 2 into y 0 into y 0 dash 3 plus 2 into y 0 की value क्या है y 0 की value आपने यह निकाली y 0 1 sorry y 0 dash की value 1 है y 0 की value 1 ही है तो मैंने लिखो तो भी अच्छा है 3 plus 2 तो यह हो गया का 5 अब हमें चाहिए यह value y triple dash y triple dash x is equal to इसका भी derivative करो त्रीका तो constant है 0 हो जाएगा 2 y का क्या होगा 2 ay का मैं पहले करता हूँ ay constant हो तो ay into y dash plus अब ay का करता हूँ यहां पर मैंने क्या किया u v rule use किया u into v है तो आप क्या करते हो first का derivative करते हो v as it is constant विका करोंगे तब यू constant तो इस तरह से हम मैंने यहां पर rule use किया तो यहां पर क्या होगा 2 y double dash तो अभी मुझे चाहिए उसका triple का भी y 0 मतलब की सब भी पॉइंट के पास 0 तो 2 into y1 dash into y1 dash y0 dash की value क्या है यह 1 into 1 तो यह 2 रहेगा plus 2 into y0 y0 की value 1 है 5 double dash 0 की value क्या है 5 2 into 1 into 5 समझ रहे हो यहां पर मैं 0 करूंगा तो यह 0 की value क्या है y double dash की 5 y0 dash की y0 की 1 बस वही value में रखी है प्रांसर क्या हैगा 2 into 5 to the 10 मतलब की 12 ओके अब भी हमें और भी चाहिए यह और एक time derivative कर दो इंपल है इसका एक और बात derivative करेंगे तो यह होगा यह देखो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ square क्योंकि two times थे इसलिए तो यहां पर क्या होगा इसका derivative आपको आता होगा सिंपल होगी कर रहा है अब उसका भी मुझे वाइजिरो के पास और यह term sum हो जाएगा क्योंकि white यह आगे पिछे लिखो कोई change नहीं होता ना तो four plus two six हो जाएगा six y dash into y double less होई है ओके into zero क्योंकि y जीरो के पास कर रहा हूँ यह एज़िटी से two into y double less अब वेल्यू क्या होती है वह देखते है six into y zero की वेल्यू है one इसकी है five plus two into y zero की वेल्यू है one y double dash की वेल्यू है five one यहां पर triple है ना triple की वेल्यू है two into y zero की वेल्यू इसकी है 12 यहां पर क्या होगा six यहां पर आपके पास इसकी वेल्यू आ गई यहां पर बिवेल्यू आंसर मिल जाएगा ओके सिर्फ रख देते हैं तो वाइव्फ पॉइंट के पास के पास पॉइंट के पास प्लस यहां पर है प्लस एक्स की वेल्यू है पॉइंट वाइन सब्भी पॉइंट के पास एक जिरो जिरो है मतलब कि मैं ओटम लिखूंगा यह नहीं है तो पॉइंट वन इंटू वाई डेस जिरो वाई प्लस एक्स पॉइंट वन उसका स्ट्वेर डिवाइड बै टू फेक्टोरियल वाई डबल डेस 12 sly 5 प्लस क्स ौइंट वन क्यूब एक्स जिरो फो जिरो है डिवाइड बै थे फेक्टोरियल वाहाई टृपल डेस के वालू है 12 बॉस एक्स वाइड वाइड वरश roofs divers डिवाइड बै फेक्टोरियल वाहाई तो आप इसको सोल करो कैल्कुलेटर से तो आपको इसका जो आंसर मिलता है ना वो होगा पॉइंट वन के वास में डारेक्ट लिखता हूँ आप प्लीज सोल करके चेक कर ले ना मेरा आंसर गलत है तो मुझे आप कहे सकते हूँ वन पॉइंट टू सेवान तरी वन पॉइंट वन टू सेवान टू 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 आपको यह आंसर आना चाहिए अगर यह आंसर नहीं आया तो मुझे कॉमेंट करके चलूर बताना और आगे के वीडियो की प्ले लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी थैंक्यो फ्रेंट्स